बड़े बड़े बाते करे थे 26 इंच का चीना, सीना, फुला, 56 इंच, ए चाय वाले, 56 इंच का सीना रखने से कुछ नहीं होता, 4 इंच का दिल रख ले तो वो मर्द कहड़ाता है अगर आपको कोई कक्लीफ है, तो वार करना है, तो मुझ पे करिये, मेरे दलीद भाईनों पर बार करना बंद कर दीजिए, वार करना है तो मुझ पे किजिए, गोली चलानी है तो मुझ पे चलाएए, मेरे दलीद भाईनों पर मत चलाएए उनको मार रहीं तो आपको हुई मार दे अब गोबर खिला रहेतो उसको किसको खिलाना? किसको किसको भाई मैं कुछ नहीं कर रहा हूं मुसलमान 4-4 बच्चे पैदा कर रहे हैं 8-8 बच्चे पहला करो तुम भी मुसलमान के 4-4 बीवियां तुम भी करो किसने रोका अब वो अलग बाते तुमको एक को नहीं समाल रहे हम चार को समाल बच्च को अरे हिंदुस्तान की पैचान हिंदुईजम नहीं है मुस्लिमिजम नहीं है सिख इजम नहीं है पार्सी इजम नहीं है क्रिस्टेनिजम नहीं है हिंदुस्तान की पैचान हिंदुस्तान का सेकुरेरिजम है मैं काओंगा कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा जूटा, सबसे बड़ा धोके बाल, सबसे बड़ा अदाकार, सबसे बड़ा हातिल अगर कोई है तो मैं नरें दर्वोगी सवाल उनसे है जिनोंने कहा कि बड़ा अवतार है, मसीहा है, फुला है, बदलाओ आया, चेज आया, अच्छे दिन, वा क्या दिन आ गए लेनों में चले उने क्या अच्छे दिन, क्या इस अच्छे दिन के वास्ते ओड़ दिये थे देने वाले, मिस्टर मोडी, पंदरा लाग का जो सूट पेले थे ना, ओबामा आए वक्त, मोडी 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 लिखावा था, वो काले धंका था, या सफेद धंका था अरे मुसलिमान में राम का ऑखुन नहीं है, मुसलिमान में आदम अलेस्सलाम का ऐंका अल्लाह, महामद रशुल अल्लाह का कर्वा गुश्ता है अरे हिंदुस्तान को लख जिहाद घर वापिस ही गाउ रख्षक की जुरत नहीं है हिंदुस्तान को दो वक्त की भोटी की गवड़ है तो वजीर आदम क्या बोल रहा है क्या क्या बोल रहा है छिचोड़ा आप बताईए कैसा अदमी है बताईए तिक रहा है वजीर आदम के वैसा जाँ गया कर नहीं मिले राविले सिर्फ एक काम अच्छा करा ओबामा आए वखत दिल्ली की सर्दी में चाय दाल के फिला रहा है कितनी तकलीफ होती है मुखाटिफ करते करते मैं जानता हूं मेरा अल्ला जानता है लेकिन फिर भी मुदना जिस किड्नी पे गोली लगी थी चाखू लगी दॉक्तर बोले निकाल देना पूरी फड़ गई एक डॉक्तर बोला नहीं रहने तो बाद में देखेंगे आज वो गुर्दा वो किड्नी पहले से ज्यादा ची चल गई यहाद जो कहते थे लोग उठ नहीं सकता अरे यहाद इतना मदबूत हो गया कि मुसल्मानों की अजबत के लिए एकिड़ार के गिरवान को पकरके खेलने के ताख़ लगता यहाद अरे यह सब कुछ मुम्किन हुआ तो क्यों हुआ इसलिए हुआ क्योंकि हम अल्ला की रजा के लिए काम करें मैंने त्याग दिया किसको त्यागा भाई थी बड़ा महें खाते रा रोल फ्राइस की गारी थी बच्चे थी बीजी थी कोड़ा रुदिये था क्या था क्या था क्या थ्याग दिये एक बुड़ी माहे छोड़कर आगए अपनी निचली तर्जे की सियासत के लिए जईव मा को भी खतार में खड़ा दिया बताने के लिए देखो मेरी माँ खड़ी है अफस्स अगर उस मुदी के जगा मैं होता तो अपनी मां के लिए मैं खतार में खड़े होता और मां को अपना पैसा देगा मैयत को ले जाने को रास्ता नहीं है कोई बात नहीं एक खड़ मर रहे हैं रोज मरते हैं क्या गंजगी है ठीक है रहने दो अरे आपके इस सोच की वज़ा से आज ये आपके सर पर बैख कर नाच रहे हैं अरे मजिलिस आई है तो देखो आठ दिन में हम उनके सर पे बैच रहे हैं और वो कैसा नाच रही है ऐसा नाच रही है जैसा नाच मेरी मुल-मुल तुझे पकिसा मेलेगा पाकिस्तान चले जाओ बीफ खाए वो खाए हाँ मैं खाता हूँ बीफ क्या करते बताओ मैं खाता हूँ खाता रहोगा पहले भी कहा फिर कह रहा हूँ मजे में काम्परमाईज नहीं कर सकता जब तक ये जबड़े के अंदर गोश नहीं रहा निवाला हल्लक से नीचे नहीं जा सकता चलो मैं तुमका चालेंज करता हूँ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मंदिर में तुम आ जाना माभारत भगवत गीता को सर पे रखे उस मंदिर के भगवाम के सर पर हात रखे खसम खा के बोलना कि जिन्दगी में तुम काला धन नहीं कमाए काला धन नहीं खरीडे एक परसंटेश के लोग है जिन में मैं भी हूँ जो यह मानता है कि गुजरात के पिसादात का जिनमेदार कोई और नहीं वो नरेंदर मोदी है चोहर के सामने बीई की इसमत को लुटाया बीटे के सामने मा की आबरू को लुटाया और भाई के सामने बहन की इसमता को लुटाया बच्चों को यतीम कर दिया सुहागों को उजार दिया अरे इस दरिंदे के खिलाब कांग्रेस ने कोई कारवाई क्यों नहीं किये मेरा सवाल अरे मेरी आग रोती है अगर कांग्रेस 2004 में अफ्तिदार पर आने के बाद अगर इस शक्स को चार शीट करती जेर में डालती हदकड़िया पिना देती तो ये शैतान ये जालम हिंदुस्तान का वजिर आदम नहीं कोटा ये आरेसेस नहीं ये कलब अफ बैचलर्स है और ये लोग जो खुद तो शादी नहीं करेंगे खुद जिम्मेदारी का बुझ नहीं उठाएंगे खुद तकलीव नहीं उठाएंगे बीवी और बच्चों की पुकारों को उनकी खिल-किलाहक को उनके तनखीदों को और उनके घुसों को नहीं जेलेंगे लेकिन दूसरों से कहेंगे कि आप चार चार पैदार क्या करेंगे क्या करेंगे जेल में डाल देंगे ना सूरी पलत कर देंगे मर देंगे ठीक है हम मरने तैयार है सूरी पे लड़कने तैयार है जेल में जाने तैयार है लेकिन इजारे हक से मूँ मोडने तैयार नहीं है नहीं है नहीं है हम तुम्हारा मुखाबला करेंगे और अगर साल दो साल पांच साल दस साल या जिन्दगी भर जेल में रहते हुए मर भी जाना है तो अकबर अद्दीन वेसी को वो भी खुबूल है लेकिन तुम्हारे सामने हम जुकने को तैयार नहीं है अपर साल यह तो ऐसी हो गया हतेली में जन्मद लिखाना एक तरफ उनु है यह तरफ इनु है अब बीच में तो बीच वाला है अब समझे आँ भेलेल मुदी बोल रहे हैं ड्रिलाइंस के दवाखाने में कि आज से सभीयों सैक्ड़ों साल पहले प्लास्टिक सर जड़ी तो कैसा थी वो भी बता रहे कि इंसान की गर्दन कार दी गई तो हाथी का सर लेकर आगा गया क्या है क्या है बतारी क्या है बतारी कुझरात में फड़ाया जा रहा है के वाखन गाडिया महाभारत के दौर में आ गई थी टेलफॉन था उस दमाने में मैं मालूम ये भी कौन से किसके अफ़तार चली कंवकेशन था डिगरी की तक्सीम की वहाँ वे मुखातिब थे मुखातिब करते करते रोहित का जिकर लाए रोहित का जिकर लाते ही श्याद आकारी च्या एक्टिंग थी देखो जाके नेट पे भाई कि मेरे ही देश के नजवान बेटे रोहित को आत्मात्या करने के लिए मजबूर होना पड़ा रोहित बोलके रुग गए दो में फिर खामोश फिर यूँ ऐसा तिर उसके बाद आप बताईए हर उसमें आक्टिंग लेकिन ये वजीर आजब अंदुस्तान मैं पूछ रहा चाता हूँ अखलाग के घर में घुसकर जूटे इल्जान के तहर अखलाग को मार दिया उसके बेटे को जखमी कर दिया उसके बुड़ी मा को तमाचा मार के नीचे गिरा दिये अखलाग मर गया उसका भाई गवा खाने में जिन्दगी और मौत की कश्मकश में था उस वक्त वजीर आजम तुमारी किलाव क्या कारवाई करने वाले हो में रहे सवाल है अगर जरी भी शर्म है तो चूले और पानी में डूम मरो एक बाहर के मुलक का सदरा कर हमको किस तरीके से मुलक को चलाना चाहिए कहकर चला जाता है शर्म की बात है अग्तरा उनमिला तो हकूमत करना भी नहीं आया यह तो मान रेजिडेंट प्राइम मिनिस्टर हो गया बस घूम रहा है हमारे पास हैजरावाज में अरुदों में बोलते हैं पता नहीं यहां भी बोलते हैं नहीं कि नादी दे को मरीदा मिला तो फातिया देने मुला नहीं वो भी की जल्दी एक नए फखीर को मौखा मिल गया दुनिया फिरने का देखने का तो उताना पड़ा है बस फिर रहा है फिर रहा है फिर रहा है कहीं जाके ड्रम बजा रहा है दर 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 मंजलिस गांधी भवन को नहीं गई दर उसलाम की चौकट की धूल चाटने पर मजबूर इंडरा गांधी हुई थी लिख लो मेरी बात को खुदा की खसम अकबर दीन ऐसी ये सोनिया गांधी ये राहुल गांधी ये जितने भी गांधिया उनके गुलामा जितने भी है उनको दुबारा दर उसलाम की चौकट पे सबान को चाटने पर मजबूर कर दूँगा नरंदर मौदी के लिए मुलाइम सिंग यादव ने क्या कहा वार नासी में जलसे में मुलाइम सिंग यादव ने कहा के नरंदर मौदी वो शक्स है जो इनसानियत का खातल है मुलाइम सिंग ने कहा वार नासी में के नरंदर मौदी वो शक्स है जिसके हाथ हिंदुस्तानियों के खून में डुबे हुए हैं रंगे हुए हैं और वही मुलाइम सिंग वही मुलाइम सिंग इसी इनसानियत के खातल को आशिरवात देता है अपने घर की शादी में मदू करता है और उसी खून में डूबे हुए हातों में हाथ अपना रखकर हाथ मिलाता है कंबई नगरी के युस्फ खान दिलिप कुमार अमीता बच्चन शारो खान सल्मान खान शर्मा जाना और कहना कि हमारे से बड़ा एक्टर तो ये है हाथ है रो रहे हैं मुझे मार देंगे मुझे एक फिल्म का गाना याद आ गया कौन सा पिक्चर था मुझे याद नहीं मैं इसकूल में था जब फिल्मों का शौक था तो वो फिल्मे याद नहीं आ आना कौन सा फिल्म था मगर ये याद है अमीता बच्चन का फिल्म था अ वह गाना क्या था हसते हसते रोना सीखो रोते रोते हसना सीखो जिदनी चावी भरी राम ने उद्धना चले खिलो ना मेरे कले के छुणी की लगने तो ने को रुगा खिले के करी पर भी लिखाना ने ये बाबत मातला की ज़ोना है